नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल में। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि आखिर pregnancy के लक्षण क्या-क्या होते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अब बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। वैसे तो pregnancy टेस्ट करने के लिए बाज़ार में कई तरह के उपकरण और दवाइयाँ मौजूद है, लेकिन गर्भ धारण करने के साथ ही महिला के शरीर में कई तरह के बदलाव शुरू हो जाते हैं। आप चाहे तो इन शुरुआती लक्षणों से जान सकती हैं कि आप गर्भवती हैं या नहीं। ये बताना ज़रूरी है कि ये सिर्फ लक्षण है। हो सकता है कि जो लक्षण दिखाई दे रहे हैं वो किसी दूसरी वजह से भी हो सकते हैं, इसलिए अगर आप चाहें तो एक बार आप डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं, क्योंकि पीरियड मिस होने के बाद pregnancy के लक्षण दिखने लग जाते हैं और अगर आपको किसी और वजह से या किसी और बीमारी से अगर आपको ये लक्षण दिख रहे हैं तो आपको डॉक्टर की सलाह ज़रूर लेनी चाहिए। आपको डॉक्टर को दिखाना चाहिए कि आखिर आपको क्या प्रॉब्लम है। अब फ्रेंड्स, मैं आपको बताती हूँ कि आखिर pregnancy के लक्षण क्या-क्या होते हैं। पहला लक्षण है हैवी ब्रेस्ट। ये एक बेहद ही सामान्य लक्षण है। दरअसल ब्रेस्ट के ऊतक हार्मोन्स के प्रति अति संवेदनशील होते हैं। गर्भ धारण करने के साथ ही शरीर में हार्मोन्स चेंज होना शुरुआत हो जाते हैं। इससे ब्रेस्ट में सूजन आ जाती है या फिर भारीपन आ जाता है। अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है तो आपको एक बार डॉक्टर को दिखाना चाहिए या फिर यह आपको जान लेना चाहिए कि ये pregnancy का ही लक्षण होता है। अब फ्रेंड्स, मैं आपको बताती हूँ pregnancy का दूसरा लक्षण क्या है। निप्पल का रंग चेंज होना। अगर आपके निप्पल का रंग चेंज हो रहा है तो समझ जाइए कि आप गर्भवती हैं। गर्भावस्था के दौरान होने वाले हार्मोन्स चेंज की वजह से निप्पल का रंग अलग हो जाता है, यानी इसका प्रभाव उन कोशिकाओं पर पड़ता है जो निप्पल के रंग के लिए उत्तरदायी होती है। गर्भ धारण करने पर निप्पल का रंग गहरा हो जाता है। अगर आपके साथ भी कुछ ऐसा ही हो रहा है तो आप समझ लीजिए कि आप प्रेग्नेंट हैं। अब फ्रेंड्स, मैं आपको बताती हूँ अगला लक्षण क्या है। मितली आना, उल्टी जैसा लगना। गर्भावस्था के दिन की शुरुआत काफ़ी बोझिली होती है। सुबह उठकर कमजोरी लगती है और मितली आती है। कई बार कुछ खाने पर उल्टी जैसा महसूस होता है। अगर आपके साथ भी कुछ ऐसा ही होता है तो समझ जाइए कि आप प्रेग्नेंट हैं। अब फ्रेंड्स, मैं आपको बताती हूँ pregnancy का अगला लक्षण क्या है। बार बार टॉयलेट जाना। क्या आप पहले की तुलना में ज़्यादा बार टॉयलेट जाने लगी है? ऐसे समय में किडनी ज़्यादा सक्रिय हो जाती है, जिससे कई बार टॉयलेट जाना पड़ता है।
पर ऐसा नहीं है कि टॉयलेट बार बार जाने की कोई और वजह भी हो सकती है, क्योंकि टॉयलेट में इन्फेक्शन होने की वजह से भी टॉयलेट बार बार आ जाता है। अब फ्रेंड्स, मैं आपको बताती हूँ pregnancy का अगला लक्षण क्या है, केविंग। केविंग में गर्भवती होने का एक प्रमुख लक्षण है। गर्भवती महिला में किसी विशेष चेंज के प्रति आकर्षण बढ़ जाता है और हर वक्त वही खाने का दिल रखने लगता है। कई बार ऐसा भी होता है कि इस दौरान महिला की डेली डाइट अचानक से बढ़ जाती है और उन्हें बार बार भूख लगने लग जाती है। अब जानते हैं अगले लक्षण के बारे में, सिर दर्द। ब्लड वॉल्यूम बढ़ जाने की वजह से सिर में दर्द रहने लगता है। ये गर्भावस्था के शुरुआती लक्षणों में से एक प्रमुख लक्षण है और धीरे धीरे ये खुद ही ठीक हो जाता है। pregnancy में सिर दर्द होना एक बहुत ही आम बात है। अब जानते हैं फ्रेंड्स अगले लक्षण के बारे में, कब्ज की शिकायत होना। हार्मोन्स चेंज होने की वजह से पाचन क्रिया पर भी असर पड़ता है। पाचन क्रिया थोड़ी धीमी हो जाती है, ऐसे में महिला को अक्सर कब्ज की शिकायत रहने लगती है। अगला लक्षण है शरीर का तापमान। गर्भवती होने पर शरीर का तापमान अक्सर सामान्य तापमान से अधिक बना रहता है। इतना ही नहीं, इस दौरान समय-समय पर मूड भी बदलता रहता है। कभी कोई चीज़ अच्छी लगने लगती है तो कभी उसी चीज़ से नफरत हो जाती है। इसके अलावा फ्रेंड्स, पीरियड मिस होने के बाद में आपको कुछ खट्टा खाने की इच्छा होती है, तो ये भी उन्हीं लक्षणों में से एक लक्षण है। सो फ्रेंड्स, यही थी pregnancy के कुछ ऐसे बेहतरीन लक्षण। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं अब अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।